हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं Adam's clasp, जो कि यूनिवर्सिटी क्वेश्चन आता है, short answer question पूछा जाता है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। सो चलिए सीखते हैं Adam's clasp क्या होता है। सबसे पहले इसका दूसरा नाम आपको पता होना चाहिए क्योंकि एमसीक्यू में पूछा जाता है। तो Adam's clasp is also called modified arrowhead clasp, Liverpool clasp और यूनिवर्सल क्लास्प। तो इसको यूनिवर्सल क्लास्प भी बोला जाता है बिकॉज ये डेसिडियस टूथ और परमानेंट टूथ दोनों में लग जाता है, इसी वजह से इसको यूनिवर्सल क्लास्प बोला जाता है। सो आपको याद रखना है Adam's clasp, modified arrowhead clasp, Liverpool clasp और यूनिवर्सल क्लास्प एक ही है, ठीक है ना। सी फिलिप्स एडम्स इन मई 1950 में इसको बनाया गया था, फिलिप्स एडम्स ने बनाया था इसको, and most widely used clasp माना जाता है इसे। और इसमें डिस्टोबकल और मीजियोबकल अंडरकट की मदद ली जाती है इसमें। और पोस्टीरियर जब बनाया जाता है तो 0.7 mm वायर से बनाया जाता है, और जब एंटीरियर बनाया जाता है तो 0.6 mm वायर से इसको बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद इसके पार्ट्स होते हैं, इसमें ब्रिज आता है, टू एरोहेड्स आता है और टू टैग आर्म्स आता है, ठीक है। तो ये वाला जो पोर्शन आप देख रहे हैं फिगर में, दिस इज कॉल्ड ब्रिज, और इसमें दो एरोहेड होते हैं जो कि मीजियल और डिस्टल अंडरकट्स में जाता है। फिर इसमें टैग आर्म्स होते हैं, this is your tag arms, ठीक है। तो ये सारा रिटेंटिव पार्ट है, रिटेन करके रखता है अप्लायंसेस को Adam's clasp, ठीक है। अब एक एक पार्ट्स की बात करते हैं। ब्रिज की अगर हम लोग बात करें तो bridge is two third of the mesio distal width of the teeth. ये चीज़ आपको याद रखना है, ये जो ब्रिज होगा इसका कितना डिस्टेंस होगा, ये इस पूरे दांत का टू थर्ड पोर्शन रहेगा, आपको ये याद रखना है। मैं आपको प्रैक्टिकली भी जब आपको बना के दिखाऊंगा मैं कास्ट पे, तो ये तब आप अच्छे से समझ पाओगे। तो आपको इतना याद रखना है, इसका जो ये ब्रिज है two third of the mesio distal width होगा टूथ के, ठीक है ना। उसके बाद 1 टू 2 M M away from the buccal surface of the teeth. Buccal surface है, ये देखो ये इसका बकल सरफेस है, इससे कितना दूरी पे है ये, ये 1 टू 2 एम एम अवे है, ये याद रखना है। और 45 degree to the buccal surface of the teeth, ये बकल सरफेस है आपका और ये 45 डिग्री पे इसका बनाया गया, 45 डिग्री पे आपको इसको अवे रखना है, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ब्रिज आपको ऐसे ही बनाना है, ठीक है।
अब एरोहेड्स की अगर बात करें तो they should lie in the disto और मीजियोबकल अंडरकट। मैंने बताया था ये जो एरोहेड है आपका एक डिस्टल पोर्शन पे और एक मीजियल पोर्शन पे ही रहना चाहिए आपका, ठीक है। And shaped according to the curve of gums margin into the dental papilla. आपका मान लो जिंजाइवा इतना ऊपर है तो आप उतना ही ऊपर इसे बनाओगे, तो it depends on the gums margin, कैसा मार्जिन है आपका, सबका अलग अलग होता है। And should not touch the adjacent teeth. एक चीज़ हमेशा याद रखना, ये एडजेसेंट टीथ पे नहीं टच होना चाहिए, ठीक है, नहीं तो उसके ग्रोथ को हैम्पर कर सकता है ये। अब टैग आर्म्स की बात करते हैं। टैग आर्म्स जो है हमारा closely fitted to the contact point. ये जो टैग आर्म्स दे रहे हो आप एकदम क्लोजली फिट होना चाहिए एम्ब्रेजर्स में, and down to the interdental embrasure, नीचे तक भी एकदम एम्ब्रेजर्स पे ही आना चाहिए वो, ये नहीं कि बाहर निकला होना चाहिए, एकदम कॉन्टैक्ट पॉइंट पे होना चाहिए। और इसमें कोई शार्प बेंड्स आपको नहीं देना है इसमें, ठीक है। अब फैब्रिकेशन कैसा होता है, मैं आपको ये फैब्रिकेशन आप ज़्यादा समझ पाएंगे जब मैं आपको प्रैक्टिकली करके ये चीज़ें बताऊंगा तब। पहले कुछ भी नहीं करना है आपको, वायर लेना है। मान लो आप 0.7 mm का वायर ले रहे हो, पोस्टीरियर टूथ पे बना रहे हो, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले two third of the distance लोगे, ठीक है, फिर आप उसको बेंड करोगे दोनों wires with the help of Adams pliers की मदद से आप इसको क्या करोगे, बेंडिंग दोगे। उसके बाद आप ये ऐसा वाला टर्न दोगे, फिर आप एक साइड का पूरा मोड़ोगे इसे, फिर दूसरे साइड का आप इसे ऐसे मोड़ोगे, ऐसा कुछ आपको मोड़ना है। उसके बाद आपको टैग आर्म्स बनाना है एकदम क्लोजली कांटेक्ट में, और उसके बाद जब आप बनाओगे तो इस जो ब्रिज है उसको 45 डिग्री पे ही रखना है। मैं आपको जब प्रैक्टिकली बताऊंगा करके, मैं कुछ, कुछ दिन बाद मैं आपको ये प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा कास्ट पे, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा अच्छे से। उसके बाद एडवांटेजेस क्या है इसका, देखो ये एक तो छोटा होता है, स्मॉल, नीट और अनऑब्स्ट्रक्टिव रहता है, किसी भी दांत पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। डेसिडियस और परमानेंट डेंटिशन में होता है, इसलिए इसको बोलते हैं universal clasp. Even on the semi erupted tooth पे भी आप लगा सकते हो इसको। नो स्पेशलाइज्ड प्लायर्स की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ एडम्स प्लायर्स की मदद से आप बना सकते हो। Can be modified as needed, इसके बहुत modifications है, नंबर ऑफ modifications इसके अवेलेबल है, मैं बताऊंगा आपको। इसका डिसएडवांटेजेस क्या है, may lead to elongation of teeth if it is fitted tightly. अगर आपने कस के लगा दिया इसको तो वो दांत को ऊंचा उठा सकता है, एलोंगेट कर सकता है। And can not be given on proclined anteriors, अगर प्रोक्लाइंड एंटीरियर्स है वहाँ पे आप ये नहीं दे पाओगे। And can be repaired only if fracture through the arrow head से अगर टूटेगा तभी आप रिपेयर कर सकते हो।
अब इसका कुछ मॉडिफिकेशंस है, आपको ये याद रखना है। With Adams clasp with distal extension और ट्रैक्शन हुक दिया जाता है इसमें। ये देख रहे हो आप, हुक दिया गया है इसमें। ये क्यों दिया गया है? ताकि आप इलास्टिक्स को इसमें एंगेज कर सकते हो, ठीक है। इसी वजह से इसको ये डिस्टल एक्सटेंशन दिया है। And not given if the sulcus is shallow, अगर सल्कस शैलो रहेगा तो वहाँ नहीं दे सकते आप, ठीक है। मेन मकसद इसका है इलास्टिक्स को एंगेज करना, ठीक है ना। दूसरा एक्सटेंशन हेलिक्स दिया हुआ है, ये देखो आपने हेलिक्स बनाया है इसमें। उसके बाद आपने ट्यूब लगाया है इसमें ताकि आप इसमें वायर इंसर्ट कर सकते हो, ऑर्थोडोंटिक वायर्स इंसर्ट कर सकते हो। फिर उसके बाद एंटीरियर्स पे टू, टूथ की मदद से दो दांत लिया है एंटीरियर्स पे, वहाँ भी आपने एडम्स दे सकते हो। तो ये सारी चीज़ें क्या मॉडिफिकेशंस है। आप जे हुक दे सकते हो यहाँ पे इलास्टिक्स को एंगेज करने के लिए। तो ये सारे मॉडिफिकेशंस आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका था Adam's clasp. I hope आप समझ गए होंगे। Thank you so much.